Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
दिवाली के लिए कुछ Sweet Recipe जिन्हें आप घर पर बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। इनको बनाना तो आसान है ही, साथ ही इंग्रेडिएंट बहुत सिंपल हैं जो आपको घर पर इजीली मिल जाएंगे। तो आप घर पर इन्हें ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी बहुत हैं। तो इस दिवाली आप इनको ट्राई ज़रूर करें। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली रेसिपी सुपर सिंपल और सुपर हेल्दी है, जो कि है ड्राई फ्रूट सीड्स मिक्स लड्डू। इसके लिए हमें कुछ सीड्स लेने होंगे, तो जो भी सीड्स आपके पास अवेलेबल हैं या फिर जो आपको पसंद है वो आप लगभग हाफ कप ले लीजिए। उसके बाद कुछ ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद है, यहाँ पर भी वही चीज़, और उसके साथ आप इसमें ओट्स ऐड करें। तो मैंने यहाँ पे डिसानो का ओट्स लिया है और ये रॉ ओट्स है, तो इसमें ये हाफ कप मैंने लिया है। इसके बाद हम इन सब चीज़ों को ड्राई रोस्ट करेंगे। तो ड्राई रोस्ट करने के लिए पैन को जस्ट हीटअप किया है। अब इसमें हम एक एक करके चीज़ें ऐड करेंगे। तो जिन चीज़ों को भूनने में ज़्यादा टाइम लगता है उनको पहले ऐड करेंगे, जैसे बादाम, काजू और पिस्ता अगर आप ऐड करते हैं तो इनको आप पहले भुने। तो मैंने पिस्ता नहीं यूज़ किया है, जस्ट काजू और बादाम लिया है। तो दो दो टेबल स्पून मैंने ये लिए हैं और इनको मैंने अच्छे से रोस्ट कर दिया। उसके बाद मैंने पैन में ही उनको साइड कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे रोस्ट करेंगे हम ओट्स को। तो यहाँ पर जो ये मैंने ओट्स लिया है हाफ कप, इसको भी हम इसके साथ रोस्ट कर देंगे। सीड्स को आप पहले नहीं डालें क्योंकि वो बहुत छिटकते हैं। तो जब आपके ओट्स कुक हो जाएं, यानी कि हल्की सी ब्राउनिंग आ जाए और एक खुशबू आती है इसमें, तो वो आने लगे, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने सीड्स लिए हैं। सीड्स को कुक होने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। यहाँ पर मैंने पम्पकिन सीड, फ्लैक्स सीड और सिसमी सीड लिए हैं। आपके पास मेलन सीड है आप वो डाल सकते हैं, सनफ्लावर सीड डाल सकते हैं, तो जो आपके पास अवेलेबल हो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। हल्की आंच पे इनको धीमे धीमे सेकना है, कम से कम सात से आठ मिनट सबको सेकने में लगने वाला है। उसके बाद गैस को बंद कर दें और इसको तो थोड़ी देर चला लें या फिर इसको किसी प्लेट में शिफ्ट कर दें ताकि ये ठंडा हो जाए। इसमें हम मीठा नहीं ऐड करने वाले, तो इसमें हम डेट्स का यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पे दस डेट्स लिए थे जिनके सीड्स निकाल दिए हैं। इसे हम सबसे पहले इस तरह से चर्न कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं अगारो का प्रोफेशनल ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ जो कि 2000 वॉट का है और बहुत ही अच्छे से ये सारी चीज़ों को चर्न कर देगा। यहाँ पर जो मैंने मिस्टेक की वो आप मत कीजिएगा, पहले ड्राई फ्रूट डालेगा फिर ऊपर से डालेगा खजूर, क्योंकि खजूर एकदम ब्लेड में चिपक जाता है। तो मैंने पहले ये डाल दिया था, थोड़ा सा चर्न किया तो मुझे रियलाइज़ हुआ। उसके बाद जो बाकी चीज़ें हैं वो मैंने इसी में ऐड कर दी। पिस जाती हैं बट आपका ब्लेड पर चिपक जाता है तो थोड़ा सा अटकता है वो। तो आप पहले ड्राई फ्रूट डालें फिर ऊपर से डेट्स डालें तो वो बहुत अच्छे से हो जाता है। साथ ही उनको बारीक बारीक चॉप करके डालें तो वो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं करते हैं पिसने में। तो बस यहाँ पर इस तरह से इसको अच्छे से चर्न कर लेंगे जब तक सारी चीज़ें एक साथ नहीं हो जाती। कोर्स ही ग्राइंड करना है हम इसे।
बीच में आप इसको स्पून की हेल्प से हिला सकते हैं और दोबारा चर्न करने के लिए रख सकते हैं तो बहुत इजीली ये हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने एक बार इसको हिला लिया है और उसके बाद दोबारा इसको चर्न किया है। इसके बाद इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। ये देखिए प्लेट में मैंने निकाल लिया। अभी आपको ये ड्राई लग रहा होगा, लेकिन जब इसको थोड़ा सा हम नीड करना शुरू करेंगे फिर ये वेल कंबाइंड हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह इसमें कोई घी वगैरह भी हमने ऐड नहीं किया है। इसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने घी नहीं डाला है, बट इसमें हम कुछ गुड फैट ज़रूर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऐड किया है कोकोनट ऑयल। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा अगर आपको आदत नहीं है कोकोनट ऑयल की फ्लेवर की। तो यहाँ पर जस्ट आप एक स्पून डालेंगे तो वो बहुत अच्छा एक फ्लेवर उसमें दे देगा, बट आपको बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं लगेगा। अगर आपको पसंद है कोकोनट ऑयल तो आप इसमें दो स्पून या तीन स्पून भी डाल सकते हैं, बट ये इसकी हेल्प से भी अच्छे से बनने में भी हेल्प करेगा और इसमें एक फ्लेवर आ जाएगा। तो जस्ट वन स्पून मैंने ये डिसानो का कोकोनट ऑयल इसमें ऐड किया है और इसको इस तरह से अच्छे से नीट कर जिससे ईज़िली हम इसकी छोटी छोटी सी बॉल बना पाएंगे। तो यहाँ पर इसको हमने अच्छे से कंबाइन कर लिया है, ये सॉफ्ट भी हो गया है और इस तरह का ये लॉग बन गया है। तो इसमें से हम छोटा छोटा पोर्शन निकाल लेंगे, उसके बाद हम इससे लड्डू क्रिएट करेंगे। यहाँ पर जो आपका मेज़रमेंट है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रखने की ज़रूरत नहीं है। हाफ कप हमने ओट्स लिया है तो हाफ कप ही आप मिक्स ड्राई फ्रूट ले लें और हाफ कप ही मिक्स sweets ले सकते हैं। तो इस तरह से इसका रेशियो रखें और हाफ कप ही आप डेट्स भी ले सकते हैं। तो इस तरह से आप इसका रेशियो रख सकते हैं। ये देखिए मैंने इन्हें राउंड कर लिया है और बाहर से इसे कोकोनट से कोट कर लिया है। ये हमारे डिलीशियस से लड्डू बनकर रेडी हैं, जिनमें घी भी नहीं है, साथ ही शुगर नहीं है। तो आप इनको ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं और आपका शुगर लेवल बिल्कुल नॉर्मल है तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, छोटे-छोटे बनाइएगा और इस दिवाली आप इनको एंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। नेक्स्ट हम बना लेते हैं होममेड चॉकलेट। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पॉपिंग कैंडी ली है, साथ ही मैंने लिया है मिल्क कंपाउंड। तो बस इन दो चीज़ों से ही हमारी रेसिपी रेडी होने वाली है। तो ये 150 ग्राम का पैक है जो कि 125 से 150 की रेंज में आपको इजीली मिल जाएगा। पॉपिंग कैंडी नहीं है तो उसके बजाय आप अंदर ड्राई फ्रूट भी फिल कर सकते हैं चॉकलेट के। इस तरह के मोल्ड आपको ज़रूरत पड़ेंगे। तो सबसे पहले ये मैं कैंडी आपको दिखा देती हूँ, इस तरह के पैकेट्स में आती है। और ये कैंडी जब आप चॉकलेट खाते हैं तो ये आपके माउथ के अंदर जैसे ही जाएगा वैसे ही पॉप करता है और बहुत ही अच्छा सरप्राइजिंग एलिमेंट देता है। तो इस तरह के ये होते हैं कलरफुल, इनको हम ऐड करने वाले हैं अपनी चॉकलेट में। तो ये नहीं है तो आप इसमें ड्राई फ्रूट्स या नट्स मिक्स करके बना सकते हैं उसका मिक्सचर, और वो आप ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले हम लेंगे चॉकलेट और इसको हम डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट करेंगे। तो इसके लिए हाफ पोर्शन मैंने लिया है, इसको छोटे छोटे पीसेस में करके हम इसको मेल्ट करेंगे।
मेल्ट होने के बाद हम इस तरह से मोल्ड में इसको फिल करेंगे और मोल्ड को आप क्लीन करना नहीं भूलें, उसको अच्छे से क्लीन कर लें पहले और उसके बाद थोड़ा सा ये पॉपिंग कैंडी बीच में डालेंगे, ऊपर से फिर से चॉकलेट से फिल कर देंगे। तो इस तरह से हम सारे मोल्ड को अच्छे से फिल कर लेंगे। तो मोल्ड आप छोटा बड़ा जो भी शेप का चाहें उस तरह से ले सकते हैं। मेरे पास जो अवेलेबल थे मैं उसी में इनको बना रही हूँ। तो ये देखिए फिल कर दिए हैं। इसके बाद इसको आप रूम टेम्परेचर पर छोड़ सकते हैं या डायरेक्टली इसी तरह से फ्रिज में रख सकते हैं। आपको फ्रीज़र में नहीं रखना है, फ्रिज में रखना है। इसी तरह से ये छोटा सा कॉइन वाला मोल्ड मेरे पास था, इसको भी मैं इसी तरह से फिल कर लूँगी। पाँच छः मिनट इसको इस तरह से रेस्ट करा दिया था। इसके बाद हम इनको डीमोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोल्ड को जस्ट आपको इस तरह से टैप करना है और ये चॉकलेट निकल जाती हैं बाहर और इनके ऊपर शाइन भी काफ़ी अच्छी आती है। तो ये देखिए दोनों तरह की चॉकलेट मैंने इस तरह से डीमोल्ड कर दी हैं। तो ये हमारी चॉकलेट बनकर रेडी हैं। एक दूसरी तरह की चॉकलेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें हम कोकोनट और कंडेंस मिल्क का यूज़ करने वाले हैं। साथ ही आप कोई भी चॉकलेट एसेंस यूज़ कर सकते हैं जो चॉकलेट में हम यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का यूज़ करूँगी इसमें। सबसे पहले जो डेसिकेटेड कोकोनट हमारे पास है, उसमें हम कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे और एसेंस ऐड करेंगे। कंडेंस मिल्क हमें इतना ऐड करना है जिसकी इसकी हम बॉल बना पाएँ। तो बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं होना चाहिए, हार्ड सा ही डो बनाना है। ये देखिए बंद गया है इस तरह से। तो बस अब इस कोकोनट मिक्सचर का हम बना लेंगे छोटी छोटी सी बॉल और इन्हें ही हम फिल करने वाले हैं चॉकलेट के अंदर। तो जो भी मोल्ड आपके पास हो उसके लिए थोड़ा सा ऊंचा मोल्ड आपको चाहिए होगा। चॉकलेट मैंने जैसे पहले मेल्ट की, इसको आप माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड्स के लिए मेल्ट कर सकते हैं और इसको या फिर डबल बॉयलर पे भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मेरे पास एक मोल्ड है जिसको मैंने नीचे पहले चॉकलेट लगाई है। बहुत ज़्यादा नहीं लगानी, जस्ट सेल सा बन जाए और उसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखना है और ये जब सेट हो जाए उसके बाद इसके ऊपर हम इस तरह से ये जो हमने कोकोनट की बॉल बनाई थी उसको फ्लैट करके डाल देंगे और उसके बाद ऊपर से भी हम इसको चॉकलेट से कवर कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसान होती हैं ये चॉकलेट बनाना। मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे काफ़ी सारी चॉकलेट की रेसिपी शेयर की हुई है, मैं लिंक आपको दे दूँगी। तो बस इनको भी पाँच दस मिनट मैंने फ्रिज में रख दिया था और इनको इस तरह से हम कर देंगे डीमोल्ड। और ये देखिए हमारी सारी चॉकलेट विद इन मिनट बनकर रेडी हो गई हैं। इनकेस आपके पास कोई भी मोल्ड नहीं है तो आप ये जो मिक्सचर हमने कोकोनट का बनाया है इसकी आप राउंड लड्डू बना लीजिए। देखिए इस तरह से जैसे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आप साथ में चॉकलेट को भी मेल्ट करके रख लीजिए। इसके बाद आप जस्ट इन लड्डुओं को चॉकलेट से इस तरह से कोट कर लें और इनको इस तरह से आप प्लेट के ऊपर निकाल लें। जब ये ड्राई हो जाएंगे बस ये सर्व करने के लिए रेडी हैं। इस तरह से आप, मैंने आपको साइड में जो पिक दिखाई है, आप चॉकलेट को प्लेट के ऊपर भी इस तरह से फैला सकते हैं, ऊपर से ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। तो ये मैंने काफ़ी सारी चॉकलेट रेसिपी शेयर की हुई हैं। इसके ऊपर आप कुछ डेकोरेशन कर सकते हैं और ये भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो मैं आपको कट करके भी यहाँ पे दिखा रही हूँ कितनी अच्छी ये चॉकलेट्स बनी हैं। तो आप इन चॉकलेट्स को घर पर ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल बट बहुत ही डिलीशियस और यूनिक टेस्ट की ये घर पर बनती हैं।
नेक्स्ट रेसिपी है ये सुपर सिंपल नारियल के लड्डू, जो देखने और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बट बनाना इनको बहुत ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पर मैंने लगभग 1.5 कप यानी कि डेढ़ कप लिया है कोकोनट, डेसिकेटेड कोकोनट, उसको मैंने अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया था। अब इसमें हम कंडेंस मिल्क ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पर लगभग हाफ टिन जितना इसमें कंडेंस मिल्क जाता है। आप यहाँ पर मिक्स करते हुए ध्यान दें कि जस्ट ये डो फॉर्म में आ जाए, बस उतना ही आपको इसमें कंडेंस मिल्क डालना है। अगर आप इसको थोड़ा सा मॉइस्ट बनाना चाहते हैं तो इसमें आप मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने हल्का सा उसको ऑरेंज टिंट देने के लिए इसमें ऐड किया है, हल्का सा ऑरेंज फूड कलर। आप इसमें सैफरन भी डाल सकते हैं, ये मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें मैंने ऐड किया है just one fourth cup milk और इसके साथ हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे मैंने आपको कहा, आप कंडेंस मिल्क के साथ भी बना सकते हैं, बट कंडेंस मिल्क ज़्यादा करने से उसमें थोड़ा सा मिठास ज़्यादा हो जाती है और मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, तो मैं कम मीठा रखने के लिए इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करती हूँ। तो ये आपकी अपनी चॉइस है कि आपको मिल्क ऐड करना है कि नहीं। एक चम्मच मैंने इसमें घी ऐड किया है ताकि एक शाइनी टेक्सचर उसका आ जाए। बस इसको अच्छे से कुक करना है। ये within five to six minute धीमी आंच पे बहुत जल्दी कुक हो जाता है। आपको उसको अगर फास्ट करते हैं तो टू मिनट में भी ये रेडी हो जाती है मिठाई, इतनी फास्ट ये बनती है। तो ये देखिए इस तरह का ये डो फॉर्म में जब आ जाए उसके बाद इसको आप निकाल लें एक प्लेट में और उसमें कोई भी अपनी पसंद का फ्लेवर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ऑरेंज एसेंस डाला है और कलर भी मैंने इसको ऑरेंज ही दिया है। तो बस इस तरह से अब इसके लड्डू बांध लेंगे, कवर कर लेंगे डेसिकेटेड कोकोनट के साथ में, ऊपर से लगा देंगे पिस्ता और ये हमारे डिलीशियस से लड्डू बनकर रेडी हैं। इसमें टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता, आप चाहे तो उसको दिवाली के दिन भी बना सकते हैं और इसकी सेल्फ लाइफ भी काफ़ी अच्छी रहती है, ऐसा नहीं बहुत जल्दी ये ख़राब नहीं होते क्योंकि हम इसमें ड्राई कोकोनट का यूज़ कर रहे हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। चॉकलेट हम सभी को पसंद आती है, इसलिए चॉकलेट बर्फ़ी भी सभी की फेवरेट होती है। अगर आप इसको दिवाली पे ट्राई करना चाहते हैं तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। आप इसे एज it is बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनती है और सुपर सिंपल भी है। सबसे पहले एक पैन में मैंने डाला है वन बाई एट कप घी, साथ ही वन बाई फोर्थ कप मैंने इसमें डाला है मिल्क। मिल्क के साथ इसमें हम ब्राउन शुगर डालने वाले हैं, तो ब्राउन शुगर आप four to five table spoon डाल सकते हैं, इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर या तो आप दो कप के अराउंड डाल दीजिए या फिर इसमें आप थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें और इसको मिक्स करते रहें और इसको लम्प फ्री आपको बनाना है। तो मैंने यहाँ पर लगभग दो कप लिया था ये मिल्क पाउडर, तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिया और ये बिना गैस पर रखे हुए हम इसको करेंगे। पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे, थोड़ा-थोड़ा करके मिल्क पाउडर ऐड करेंगे तो इसमें लम्प्स फॉर्म नहीं होते हैं। चॉकलेट फ्लेवर बर्फ़ी है ये, तो इसमें जाएगा कोको पाउडर, तो वो हम बाद में ऐड करेंगे। तो यहाँ पर अब मैंने इसको रख दिया है गैस पर, इसको अच्छा सा हम मिक्स दे देंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे ये गाढ़ा होने लगेगा। स्टार्टिंग में इसको थोड़ा सा आप आराम से चलाएं, अगर आपके पास मावा है तो आप मावा भी इस रेसिपी में डाल सकते हैं या इसको एज it is भी बना सकते हैं। मैंने घर पर ही घी बनाया था तो उससे जो मावा निकलता है वो मेरे पास रखा हुआ था, तो लगभग वन फोर्थ कप ये मावा है, ये भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इससे जस्ट वो दानेदार बनेगा और अगर मावा नहीं डालेंगे तो फिर वो बहुत स्मूथ बनेगा। इसके बाद वन टेबल स्पून इसमें हमने कोकोआ पाउडर ऐड कर दिया है। इसमें आप जितना डार्क चाहते हैं अपनी चॉकलेट का फ्लेवर उस तरह से इसमें कोकोआ पाउडर को ऐड कर सकते हैं। इसको अब हम मिक्स करते रहेंगे जब तक ये थिक नहीं हो जाता। इसको थिक होने में थोड़ा सा टाइम लगता है और ये काफ़ी ग्लूई टेक्सचर का होता है, आप देख सकते हैं इसको। इसको आपको इसी तरह से कॉन्टिन्यूस हिलाना है, आँच को बीच में तेज़ कम इस तरह से करते रहना है ताकि ये जले नहीं और इस तरह से डो फॉर्म में आ जाए। ये देखिए इस तरह का टेक्सचर जब हो जाए फिर ये एकदम परफेक्ट है, क्योंकि जैसे ही ये ठंडा होगा ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। और इस तरह से मिक्स करते रहने से इसमें शाइन भी बहुत अच्छी आती है, साथ ही टेक्सचर स्मूथ हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने ये बेकिंग डिश को इस तरह से घी से ग्रीस कर लिया था और इसमें मैंने इसको डाला है, क्योंकि इस टाइम पे मैं इसके थिक पीस बना रही हूँ। आप अगर थिन पीस बनाना चाहते हैं तो इसको कतली की तरह भी सेट कर सकते हैं, बट मैं इसको मोटी बर्फ़ी के पीस में रखूँगी। तो ऊपर से इसमें मैं लगा दूँगी चांदी का वरक और ये बहुत ही अच्छी बर्फ़ी हमारी सेट हो जाएगी। इसी तरह से मैंने बाल मिठाई की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है, उसकी रेसिपी लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर दूँगी, उसे भी आप चेक कर सकते हैं। इसको हम सेट करने रखेंगे और सेट होने के बाद ये देखिए इसको काटना भी काफ़ी ईजी है, बहुत ही सॉफ्ट बनती है ये। और इसको मैं इस तरह से कट कर दूंगी। आप इसको डायमंड शेप में कट कर सकते हैं, स्क्वायर शेप में कट कर सकते हैं, तो जैसा आपको पसंद हो आप उस तरह से कट करें। और ये हमारी बर्फ़ी बनकर रेडी है। तो आप ट्राई ज़रूर करें और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें। नेक्स्ट जो स्वीट हम बनाने वाले हैं वो है मूंग दाल की बर्फ़ी। नाम सुन के लग रहा होगा कि काफ़ी टफ होगी, बट इसे हम इंस्टेंट वाली बनाने वाले हैं तो अच्छी बनेगी। थोड़ी मेहनत ज़रूर लगेगी, बट इतनी मेहनत नहीं जैसे कि आपको दाल के साथ लगती है। तो यहाँ पर उसके लिए हम ले रहे हैं मूंग दाल का आटा एक कप, हाफ कप लिया है मैंने घी। तो ये आटा बहुत ही फाइन होता है, मार्केट में ईजीली मिल जाता है। तो सबसे पहले मैंने गैस हीटअप की है, इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप घी। तो घी को जैसे ही गर्म हो जाता है घी, इसमें हम ऐड कर देंगे ये मूंग दाल का आटा और इसको धीमी आंच पे हम हल्का हल्का सेक लेंगे। इसको सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आंच को हल्का रखें और कॉन्टीन्यूसली इसे हिलाते रहें। तो बहुत ही अच्छी जब खुशबू आने लगे इसकी, तब तक आपको उस तरह से इसको भूनते रहना है। इस बर्फ़ी को बनाते हुए डिफरेंट स्टेजेस आती हैं, जैसे हम इसको भूनना शुरू किया तो ये इस तरह से लिक्विड ही होना शुरू होता है, फिर ये इस तरह से ड्राई हो जाएगा जब ये पूरा घी एब्जॉर्ब कर देगा और पाँच दस मिनट और भूनने के बाद ये घी छोड़ना शुरू करता है तो ये थोड़ा सा लिक्विड ही होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी एकदम ड्राई है ये। इसी तरह से पाँच से दस मिनट में इसे और भूनूंगी तो ये अपना घी छोड़ना शुरू कर देगा और कलर भी इसका चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने ये फास्ट फॉरवर्ड किया है और ये देखिए इसका टेक्सचर एकदम चेंज हो गया है। यहाँ पर इस टाइम पे हम इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। तो ये मैंने सैफरन के साथ मिल्क को सोक करके रखा हुआ है। तो ये लगभग वन फोर्थ कप मिल्क है जो कि मैंने अलग से रखा हुआ है। अभी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे जब तक कि ये मूंग दाल का कलर हल्का सा डार्क नहीं हो जाता। और यहाँ पर मैं टाइमर लगा के कर रही हूँ, मैं भी इसको 10 से 15 मिनट तक करती हूँ। इसके बाद मैंने इसमें शुगर ऐड किया है वन फोर्थ कप और साथ ही ऐड कर दिया है सैफरन मिल्क जो कि वन फोर्थ कप ही था। साथ ही बचा हुआ जो घी था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसको लगातार चलाते हुए मैं भून रही हूँ। अभी आप देखेंगे ये काफ़ी दानेदार होने लगा है इस तरह से। इसको अभी भी हम भूनते ही रहेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया, ये पहले दानेदार हो जाता है, फिर ये फिर से लिक्विड हो जाएगा। तो जैसे जैसे शुगर मेल्ट होती है, टेक्सचर चेंज होता है उस तरह से। अभी देखिए बिल्कुल हलवे जैसा जब इसका टेक्सचर आ जाए और थोड़ा ड्राई ड्राई सा ही रहता है, इसको स्मूथ करते हुए हम हिलाते रहेंगे। इसी बीच हम एक प्लेट को भी ग्रीस कर लेंगे और ये जो हलवे जैसा टेक्सचर आया है इसको हम सेट करेंगे प्लेट के ऊपर। तो ये देखिए इसको प्रेस करते हुए हम इस तरह से सेट करेंगे। इसमें अच्छा खासा घी होता है, घी बहुत छोड़ती है दाल। स्टार्टिंग में घी ज़रूर लगता है बट बाद में ये काफ़ी घी छोड़ती भी है। इसके बाद इसके ऊपर हम इस तरह से चांदी का वरक लगा देंगे और इसको सेट होने देंगे। इसके बाद हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। मैंने इसको पतला ही रखा है तो इसकी हम मूंग दाल की कतली की तरह इसके पीसेस कटने वाले हैं, लेकिन ये स्क्वायर पीसेस ही मैंने रखे हैं और आप देख सकते हैं इतनी अच्छी ये बर्फ़ी बनती है, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली ये बर्फ़ी है। टाइम ज़रूर थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा जो मैंने अभी तक रेसिपी आपके साथ शेयर की, बट आप बनाएंगे तो आप मुझे thanks ज़रूर बोलेंगे क्योंकि बहुत ही यूनिक टेस्ट आता है इस बर्फ़ी का। नेक्स्ट बर्फ़ी है मावा बर्फ़ी, जो कि अगेन बहुत सिंपल है बट सबको बहुत पसंद आती है। तो यहाँ पर एक पैन में मैंने लिया है घी one fourth cup, half cup इसमें मिल्क लिया है और इसके बाद इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। और अभी मैंने गैस ऑन नहीं की है, सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर जो मिल्क पाउडर है वो एक से डेढ़ कप जाने वाला है, तो उसको अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए जब ये स्मूथ हो जाए अच्छे से और आपका मिल्क पाउडर सारा अच्छे से मिक्स हो जाए इसके साथ, तब आप गैस ऑन करें और इसको अगेन हम धीमी आंच पर इसी तरह से चलाते हुए कुक करेंगे जब तक कि ये पूरा मिक्सचर सॉफ्ट नहीं हो जाता। अब मैंने इसमें one fourth cup sugar powder add किया है। आप कंडेंस मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपकी अपनी चॉइस है। इसके बाद इसको देखिए अब ये थोड़ा सा रनी अगेन होगा, उसके बाद ये बंधना शुरू हो जाएगा। ये बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, जैसे नारियल के लड्डू बनते हैं ना, सब सुपर सिंपल रेसिपी है, बिल्कुल उसी तरह से ये मावा बर्फ़ी भी बहुत ही अच्छी बनती है। सिंपल से इंग्रेडिएंट है और काफ़ी टेस्टी होती है। तो ये देखिए आप इसका डो बनना शुरू हो गया है। इसको आप थोड़ा सा और ड्राई होने तक इसको इस तरह से चलाते हुए भून लें। आप गैस बंद करके भी इसको चला सकते हैं, तो ठंडा होने पे ये और भी ज़्यादा थिक हो जाती है। बस इस टाइम पे ये एकदम परफेक्ट है। इसको हम इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे और साथ ही हम एक प्लेट को भी ग्रीस करके रखेंगे जिसमें हमें इसे सेट करना है। तो इसमें भी वही है, जिस साइज़ के आपको पीसेस चाहिए उस तरह का आप मोल्ड ले लें और उसी में ही इसको सेट करें। तो ये पूरा मावा जो बनकर रेडी हुआ है इसे हम इस तरह से सेट कर देंगे।
और अब इसके ऊपर हम पिस्ता की कतरन ऐड करेंगे। पिस्ता मावा बर्फ़ी के ऊपर बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे आप प्लेन बना सकते हैं, ड्राई फ्रूट के साथ में बना सकते हैं या फिर इसमें वरक भी लगा सकते हैं। बट इसको हम सेट करने रख देंगे थोड़ी देर के लिए और उसके बाद इसे कट करेंगे। इस तरह से हमारी ये डिलीशियस सी मावा बर्फ़ी भी बनकर रेडी हो जाएगी। आप बताइएगा आपको आज के वीडियो में से कौन सी रेसिपी सबसे ज़्यादा पसंद आई है और कौन सी आप इस दिवाली पर ट्राई करना चाह रहे हैं, तो मेरे साथ ज़रूर अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ होममेड स्नैक्स रेसिपी जो दिवाली के लिए एकदम परफेक्ट रहेंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.